जी ठीक है। इस लेक्चर में हम देखेंगे कि Google, Google Scholar की जो सर्च स्ट्रेटजीज थी जो हमने अभी यूज़ की हैं वो कैसे हम और उनको अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं, और उसकी एग्जांपल भी आपको एक फॉर्म में मैं देने वाला हूँ। देन वी विल सी कि इसके अलावा और कौन-कौन सी स्ट्रेटजीज हम यूटिलाइज कर सकते हैं। अच्छा, Google Scholar के ऊपर जब आप सर्च करते हैं ना, ट्रेडिशनल तरीका है, और ज़ाहिर बात है बाकी सर्च इंजन सभी के सभी Google Scholar की तरह ही काम करते हैं, but in a different way. तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि Google Scholar के सर्चेज जो हैं वो केस सेंसिटिव नहीं है, यानी कि कैपिटल लेटर में लिखें या स्मॉल में लिखें डजेंट मैटर, सही है। तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है कैपिटल या स्मॉल को मद्देनजर रखने के लिए। फिर आपने कीवर्ड्स यूज करने हैं instead of full sentences, right. आप अभी तक अगर सर्च करते आए होंगे तो मेरे ख्याल से आप फुल सेंटेंसेस के बेस पे सर्च करते आए होंगे कि प्लीज लेट मी नो फलां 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 फलां, तो वो आपकी सर्च को बोगस रिजल्ट्स की तरफ ले जाती। देन यूज कोट्स, जो कोटेशन मार्क्स होते हैं, अक्सर अंग्रेज या पाकिस्तानी में बोलते बोलते ऐसे ऐसे कर देते हैं ना, वो असल में बिल्ली बन के नहीं दिखा रहे होते, वो आपको बता रहे होते हैं कि ये कोटेशन मार्क्स हैं। So you can use those marks to search for an exact match, ठीक है। एट द ईयर, आप अपनी सर्च के अंदर कार्स के बाद या कोई भी वर्ड के बाद ईयर लिख देंगे तो सिर्फ उसी साल के पेपर्स आएंगे। दैट्स अनदर स्ट्रेटजी, ठीक है। And then you can use side bar जो हमने पहले यूज की उसके तरीके से, फिर आप बुलियन ऑपरेटर यूज कर सकते हैं। तो बेसिक्स सभी सर्च इंजन की यही रहेगी, ठीक है। और आप कीवर्ड्स और बाकी चीजें ऐसे यूज करेंगे and it will be helpful in other search engine as well. तो यहाँ पे इसका थोड़ी सी एग्जांपल दी गई है कि when to use what it will do. जब आप ये वाली चीज यूज करेंगे, आप ऑथर के नेम के साथ कॉलन लगा के अगर ऑथर का नाम लिख देंगे तो आपको सिर्फ उसके पेपर्स नजर आएंगे। This is another way. तो जब आपके पास एक फाइनल ऑथर का नाम आ जाए कि ये मेरे फील्ड का पावा है, जैसे लाहौर था पावा, अख्तर लावा, मैंने पहले भी एग्जांपल दिया आपको, तो आप यहाँ पे ऑथर के आगे कॉलन लगाएं, कॉलन के बाद आगे उस ऑथर का नाम लिखें, आपके पास वो पर्टिकुलर ऑथर की सारी के सारे रिजल्ट आ जाएंगे। And then if you write some title, अगर स्पेसिफिक पर्टिकुलर टाइटल को आप सर्च करें Google Scholar में, पूरे का पूरा टाइटल एज इट इज आप लिख देंगे। देन अगर आप किसी बुलियन ऑपरेटर को यूज करते हैं तो आपके पास कुछ ऐसे रिजल्ट आएंगे। And this is how Google Scholar works. अच्छा, बाकी डेटाबेसेस इसको कॉपी करते हैं, जाहिर बात है, और उसके कुछ अल्टरनेटिव जो मैंने पहले आपको बताए हैं Google Scholar के, जैसे सेमेंटिक स्कॉलर है, मैंने ये पहले भी आपको बताया और एक भाई ने यहाँ पे चैट में भी लिखा था। And then we have Base, we have ResearchGate, we have Scopus, Web of Science, CiteSeerx, Microsoft Academics, Arxiv, uh, Arxiv, and then JSTOR, ScienceDirect, RefSeq, Scinapse, EndNote, Journal, Microsoft Academic Research, and a lot more. There are many research databases out there, ठीक है, लेकिन आपने अपने फील्ड से रिलेटेड चूज करना है, राइट हो गया जी। अगर मैं आपको बताऊं कि कुछ एआई बेस्ड भी डेटाबेसेस हैं।
तो माने बाबा तेरा ही कमाल है। Let's start using those things. और अब मैं आपको बताने वाला हूं कि एआई डेटाबेसेस कौन कौन से हैं।